अब एंजेलीना जोली के किरदार को आवाज देंगी एश्वर या रायम बच्चन आज कल बॉलिवुड के बड़े बड़े सितारे हॉलिवुड फिल्मों के हिंदी वर्जन में अपनी आवाज दे रहे हैं ऐसे में हाल ही में शाहरोग खान और उनके बेटे आरियन खान ने फिल्म दलायन किंग में मुभासा और सिंबा के किरदारों के अपनी आवाजें दी और उससे पहले रनवीर सिंग फिल्म डेट पूल में और टाइगर श्रॉप स्पाइडर मैन के लिए अपनी आवाज दे च खबरों के मुताबिक इस फिल्म में जेगलीना जोली एक बुरी शुडैल के किरदार में नजर आने वाली हैं और उनके किरदार को एश्वर्या आवाज देने वाली हैं वहीं इस फिल्म का पहला पार्ट काफी हिट हुआ था और अब इस फिल्म के दूसरे पार्ट के साथ मेकर्स दर्शकों को हैरान करने के लिए पूरी तरह से तयार हैं। वहीं इस फिल्म का अंग्रेजी ट्रेलर जुलाई में ही रिलीज किया गया था और उस ट्रेलर को अब तक 1.5 करोड से ज्यादा हार देखा जा चुका है। वहीं आपको इस फिल्म के हिंदी ट्रेलर का इंतजार करना होगा। आपको बता दे कि वॉल्ट डिजनी के बैनर तले बनी ये फिल्म 18 अक्टूबर को रिलीज होनी है और इन सभी के बीच आज बात ये है कि फिल्म का हिंदी वर्जन भी एक ही दिन रिलीज होगा।